पिछले कल क्रिसमस था तो बहुत से लोगों ने मुझे विश किया, पर सिर्फ दो लोग ऐसे थे जिन्होंने मुझे गीता जयंती विश की। इनमें से एक है मल्लिका जी और एक है गुलशन जी। गुलशन जी तो हमारे लिए बड़ी सारी गीता लेके आए हैं ताकि हम पूरे स्टाफ को दे सके। इससे पहले मल्लिका जी ने मुझे छोटी सी गीता भेजी थी जो हमेशा मेरे डेस्क पे रहती है। और उससे पहले जो मेरा गीता से इंटरेक्शन रहा है ना, बचपन में तो हरिदर्शन धूप में गीता सार आता था जो मुझे बड़ा इंटरेस्ट करता था, और उसके बाद मैंने पढ़ी गीता फॉर बिजी पीपल। तो अगर आपके पास भी टाइम नहीं है पूरी गीता पढ़ने का तो आप भी गीता फॉर बिजी पीपल पढ़ सकते हैं। खैर, अब बहुत से लोग, क्योंकि मैंने गीता की बात करी है तो मुझे राइट विंग कह देंगे, और पिछली बार मैंने जर्नलिस्ट के मरने की बात कही थी तो लोगों ने मुझे लेफ्ट विंग कह दिया था, ध्यान से गिरना। <laughs> खैर, चाहे लेफ्ट हो या राइट, हम सबको जो चीज़ जोड़ती है वो ये कि भाई हम दूसरों की परवाह करते हैं। तो बात करते हैं उन जानवरों की जो पिछले हफ्ते यहाँ से ठीक होके गए हैं। पिछली बार मैंने आपको बताया था कि अठन्नी अपने मैगट वुंड से पूरी तरह रिकवर कर गई है। हमने उसकी स्पेस सर्जरी कर दी थी जिससे वो पूरी तरह रिकवर कर गई और हमने उसको वापस सोनोरा में रिलीज कर दिया है। पर्वत जो बहुत टाइम से यहाँ था क्योंकि उसको स्पाइनल इंजरी थी, और निशान जी उसको हमीरपुर से यहाँ लेके आए थे जो कि यहाँ से तीन घंटे दूर है, वो भी पूरी तरह रिकवर कर गया जो कि किसी चमत्कार से कम नहीं है, और हमने उसको वापस हमीरपुर छोड़ दिया है। इस हफ्ते में बहुत सी रेस्क्यू कॉल्स आई, पर अधिकांश रेस्क्यू कॉल्स जो थी हमारे एरिया के बाहर से थी, क्योंकि हम एक छोटा ऑपरेशन है, हमें बहुत सी कॉल्स को मना करना पड़ता है। अब ये एक नई चीज़ मैंने सीखी है कि देखिए, एक चीज़ करने में, जैसे animal rescue खुद से करने में और एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने में जो एनिमल रेस्क्यूज करें, दोनों में आपको बहुत अलग-अलग तरह के स्किल सेट चाहिए होते हैं। तो जहाँ पे पहले कुत्तों के पीछे भागना, फर्स्ट एड और ये सब मेरे स्किल सेट का पार्ट था, अब लीडरशिप, मैनेजमेंट और इस तरह की चीज़ें मुझे सीखनी पड़ रही हैं। खैर, ये गीता है, गीता को भेजा है शाहपुर से प्रतिभा जी ने। उन्होंने देखा कि गीता का एक्सीडेंट हो गया है तो उन्होंने हमें उसका एक वीडियो भेजा। इसके आगे का एक पैर फ्रैक्चर था और साथ ही में वहां पे एक घाव भी था और हड्डी निकली हुई थी। हमने इसकी हड्डी अंदर डाल के बाहर से टांके लगा दिए, स्प्लिंटिंग कर दी और उस स्प्लिंट में एक छोटी सी खिड़की छोड़ी है ताकि हम इसके घाव की सफाई कर सकें। इन महाराज को भेजा है केवल ठाकुर जी ने ज्वाली से। उन्होंने देखा कि इसके पैर में छोटा सा कट था, तो उन्होंने पहले तो खुद ही हल्दी और, और फर्स्ट एड करके इसका इलाज करने की कोशिश करी, पर उन्होंने कुछ दिनों बाद देखा कि घाव बढ़ गया है, तो वहाँ के लोकल डॉक्टर की मदद से उन्होंने इसका इलाज किया, लेकिन बात कुछ बनी नहीं। फिर उन्होंने हमें कॉल किया और हम इसको यहाँ पे ले आए। इसका आप लोग नाम सजेस्ट करिएगा।
इसके अलावा जो एक रेस्क्यू आया है वो है ये पपी मिष्टी, इसको लाए हैं दीपिका जी और राकेश जी। ये रेस्क्यू हुआ एच एच ए गुरदासपुर में। किसी ने देखा कि इस पपी को चोट लगी हुई है और दीपिका और राकेश जी ने उसको पिक किया, उसका एक्सरे करवाया और उसको यहाँ लेके आए। अब हमारे पास जगह थी नहीं तो कल्पना जी जो हमारे साथ जुड़ी हुई हैं वो इसको फॉस्टर कर रही हैं। इस समय इसकी हालत ख़राब है, उसके स्टूल में थोड़ा ब्लड आ रहा है। हम नियमित तौर पे जाके इसकी जांच कर रहे हैं और हम आपको इस बारे में अपडेटेड रखेंगे। तो देखिए, अगर आप भी अपने एरिया के जानवरों की मदद करना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपको फुल टाइम रेस्क्यू ही करना है। आप अपने एरिया के किसी शेल्टर से या एच एच ए ग्रुप से जुड़िए और वहाँ पे आप ट्रांसपोर्टेशन में या फॉस्टरिंग में हेल्प करके किसी जानवर की जान बचा सकते हैं। देखिए, जैसा मैंने पहले कहा, बहुत से ऐसे रेस्क्यूज होते हैं जिनकी हम मदद नहीं कर पाते। जैसे इस बछड़े को ही लीजिए, ये पालमपुर में है, इसका मालिक इसको खाना डालने को तैयार नहीं है। इसके पड़ोस में जो रहती हैं वो इसको ले लेंगी, लेकिन वो कहती हैं इसको यहाँ से ले जाइए। देखिए, peepal farm अकेला कितने बछड़ों की मदद कर लेगा। तो आप प्लीज़ अपने एरिया में जानवरों की मदद करना शुरू करिए। अब इस डलहौजी वाले डॉग को देखिए, इसको किसी ने अबैंडन कर दिया है, इसके फ़ोन हमें आ रहे हैं। डलहौजी यहाँ से 100 किलोमीटर दूर है। तो बेहतर तो यही होगा कि डलहौजी में ही लोग एक एनिमल लवर्स का ग्रुप बनाएं और जितने जानवरों की हो सकता है खुद मदद करें। अब मैं आपको उन जानवरों के अपडेट्स दे दूं जो यहाँ पे पहले से हैं। मंजुला से हमने आपको पिछले हफ्ते मिलवाया था। मंजुला का हमने पिछले हफ्ते स्प्लिंट किया था, अब उसका इन्फेक्शन खत्म होने के बाद उसका हमने प्लस्तर कर दिया है। काजल जो यहाँ पे इसलिए आई थी क्योंकि किसी ने उसको दरात मार दिया था, उसका पैर नहीं जुड़ सकता था और हमें उसका पैर काटना पड़ा। हमने आपको बताया था कि लिलीपुट बीमार चल रही थी, पर जब उसका बुखार उतरा तो हमने उसकी एंटी रेबीज वैक्सीनेशन कर दी है और शायद उसको कोई अडॉप्ट करने के लिए भी तैयार हो गया है। डेजी जिसका पैर सुअर पकड़ने वाले शिकंजे में आ गया था और हमें काटना पड़ा था, उसकी तबीयत भी खासी ठीक नहीं चल रही। उसका टेम्परेचर लो है, हमने उसको एक्स्ट्रा फीडिंग पे रखा हुआ है, वो एंटीबायोटिक्स पे भी है और साथ ही साथ उसको न्यूरोकाइंड और इंटाकैल भी दिया जा रहा है। सुदामा जिसकी चोट थोड़ी मंजुला जैसी ही थी, उसका इन्फेक्शन अभी क्लियर नहीं हुआ है तो उसका हम अभी प्लस्तर नहीं कर सकते। जुगनी के लिए हमें शिकागो में एक घर मिल गया है, हमने उसको स्टरलाइज कर दिया है और वो काफ़ी हद तक रिकवर भी कर गई है। अब जब एक बार दिल्ली बॉर्डर खुल जाएगा तो जुगनी और कुछ और डॉग्स जिनके लिए हमें घर मिल चुका है वो फाइनली अपने अपने घर जा पाएंगे। ये जो लिलीपुट को पकड़े हैं ये साहिल हैं। साहिल ने peepal farm प्रोडक्ट्स को हाल ही में मार्केटिंग के लिए ज्वाइन किया है ताकि जो हमारे प्रोडक्ट्स की कहानी है ये लोगों तक अच्छे से पहुंचा सके। देखिए, हम तो कहते हैं कि लोग घर में चीज़ें बनाएं और बाज़ार से ना खरीदें ताकि पैकेजिंग वगैरह वेस्ट ना हो।
पर अगर उनके पास समय नहीं है और उन्होंने ख़रीदना ही है तो हम कहते हैं कि बड़ी बड़ी मल्टी मिलियन डॉलर कॉरपोरेशंस की बजाय छोटे बिजनेसेस से हमारे जैसे लोगों से ख़रीदें। हम तो वैसे भी सारे पैसे animal welfare और एक्टिविज्म के लिए ही यूज़ करते हैं। खैर, मैं अब आपको फार्म का अपडेट देता हूँ। सर्दियों के लगने वाले पेड़ बरसातों के लगने वाले पेड़ों से फ़र्क होते हैं। सर्दियों में आपका लगता है सेब, आड़ू, आलू बुखारा, नाशपाती, चेरीज। तो अभी तो हमें लोकली सिर्फ सेब के बूटे मिले हैं और वो हमने लगा दिए हैं। मैंने आपको पिछली बार बताया था कि चाहे आलू के पौधे मर गए, हमारे आलू पराल के नीचे सुरक्षित होंगे और मैं ठीक था। अब हम ये आलू निकाल के एक आखिरी आलू की फसल लगा देंगे। इसके अलावा अब फार्म के बाहर मेरी भाभी ने परिवार की मदद से कुछ ज़मीन खरीद के हमें डोनेट की है। यहाँ पे हम अपनी डिसेबल्ड काउ सैंक्चुरी बनाएंगे। पिछले हफ्ते हमारे यहाँ काशीपुर से आयुषी आई हुई थी। आयुषी वहाँ पे ख्वाहिश नाम का एक एनजीओ चलाती है, जिसमें वो बस्ती के बच्चों को पढ़ाती हैं।
अपना इंट्रोडक्शन तो सब दोगे। नमस्ते आंटी, हम peepal farm की जूनियर टीम है, ये वाली बात आप सब बोलोगे।
तो उन्होंने यहाँ पे भी आके बच्चों की एक वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करी और वो बच्चों को कंपैशन की ऐसी घुट्टी पढ़ा गई है कि ना सिर्फ वो अब घर घर जाके लोगों को अवेयर कर रहे हैं, बल्कि खुद भी उन्होंने रेस्क्यूज करने शुरू कर दिए हैं। इन्हीं बच्चों को दो पप्स मिले जिनकी माँ आसपास नहीं थी, अब उनको वो उठा लाए हैं। तो बच्चे तो ये करके खुश हैं, पर शायद माता-पिता टोटली अग्रीमेंट में नहीं है।
उसने कुछ नहीं और पता नहीं आयुषी ने क्या पट्टी उड़ा दी है कि सारे कुत्ते ले आएंगे वो घर को।
देखिए, अगर आप animal rescue को अपनी लाइफ का मिशन बनाते हैं तो आपको एक सेटअप चाहिए, आपको कैनल्स चाहिए, आपको एम्बुलेंस चाहिए, पर बच्चों को अवेयर करना ये तो कोई भी कहीं भी कर सकता है। हमारे लिए भी एक नया विषय है, तो जो भी हमारे अनुभव रहेंगे वो हम आपसे और, और लाइक माइंडेड लोगों से फ्रेंड्स ऑफ peepal farm जो हमारा Facebook ग्रुप है वहाँ पे शेयर करते रहेंगे। Thank you.